नमस्कार, स्वागत है आपका sagar coaching centre bhagwanpur में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर। आज की इस वीडियो में हम आपके लेकर के आए Jharkhand NMMS exam 11 फरवरी 2024 का Answer key. तो इस वीडियो में हम आपको सोशल साइंस के सभी 35 प्रश्नों का Answer key बताने जा रहे हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 में था, भारत के अंतिम वायसराय कौन थे? तो इसका सही आंसर क्या होगा? लॉर्ड माउंटबेटन, यानी ऑप्शन 3 इसका सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर 37 में था, किस रानी के समय ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन 2, रानी एलिजाबेथ प्रथम। क्वेश्चन नंबर 38 में है, ब्रिटिश ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी किस स्थान किस स्थान पर स्थापित की थी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन 4, सूरत। क्वेश्चन नंबर 39 में है, अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था किसने लागू की? तो इसका सही आंसर होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस, यानी ऑप्शन 1 सही है। क्वेश्चन नंबर 40 में है, जनजाति इलाकों में किसका महत्वपूर्ण स्थान होता था? तो ऑप्शन 2 सही है, मुखिया। क्वेश्चन नंबर 41 में है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग, तीसरा ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 42 में है, अठारह सौ अंठावन ईस्वी में ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव को फांसी कहाँ दी गई थी? तो ये हो जाएगा ऑप्शन 1 रांची। क्वेश्चन नंबर 43 में है, किस वर्ष वुड्स डिस्पैच जारी किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा अठारह सौ चौवन ईस्वी, यानी ऑप्शन 4। भारतीय महिलाओं का विश्वविद्यालयों में प्रवेश किस दशक में शुरू हुआ? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन 2, 1880 के दशक में। क्वेश्चन नंबर 45 में स्वामी विवेकानंद ने किस वर्ष रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी? तो इसका सही आंसर होगा अठारह सौ संतानवे ईस्वी, ऑप्शन 4। बंगाल का विभाजन किस वर्ष हुआ? पहला ऑप्शन सही है 1905 में। 1928 ईस्वी में ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम का कप्तान कौन था? तो इसका सही आंसर होगा जयपाल सिंह मुंडा, ऑप्शन 4 सही है। क्वेश्चन नंबर 48 में निम्न में कौन मानव निर्मित संसाधन नहीं है? तो ऑप्शन 4 इसका सही हो जाएगा। झारखंड का कौन खदान यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है? तो क्वेश्चन नंबर 49 का सही आंसर है ऑप्शन 3 जादूगोड़ा। क्वेश्चन नंबर 50 में भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो ये हो जाएगा ऑप्शन 2 1972 में। क्वेश्चन नंबर 51 में निम्न में कौन प्रसिद्ध पक्षी अभयारण्य है? तो ये हो जाएगा भरतपुर अभयारण्य, ऑप्शन 4 सही है।
भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? तारापुर, महाराष्ट्र। ऑप्शन एक सही है। किस खनिज से सिलिकॉन प्राप्त किया जाता है? सही ऑप्शन है, सही आंसर है ऑप्शन चार। चलिए क्वेश्चन नंबर चौवन में है, किस राज्य को भारत का चावल का कटोरा कहते हैं? ऑप्शन दो सही है, छत्तीसगढ़। विश्व में कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक? ऑप्शन तीन सही है, ब्राजील। जमशेदपुर का प्रारंभिक नाम था साकची, दूसरा ऑप्शन सही है। जापान के किस शहर को जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? ओसाका, पहला ऑप्शन सही है। झारखंड का जनसंख्या घनत्व है चार सौ चौदह प्रति वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन चार सही है। क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कुछ क्वेश्चन छूट गया जो हम आपको लास्ट में बताएंगे। तो यहाँ तिरसठ नंबर क्वेश्चन लेते हैं, किसी कानून को तोड़ना या मूल अधिकारों के भंग अथवा उल्लंघन करने को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा इनमें सभी, ऑप्शन चार सही है। भारत में पहला आम चुनाव हुआ था उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन चार सही है इसका। क्वेश्चन नंबर पैंसठ में है, भारत के उच्चतम न्यायालय की स्थापना कब हुई? तो ये हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, पहला ऑप्शन सही है। झारखंड उच्च न्यायालय का प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? विनोद कुमार गुप्ता, पहला ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ में है, झारखंड के अधिकांश अनुसूचित जनजाति आबादी कौन सी भाषा बोलते हैं? ऑप्शन एक सही है, संथाली। क्वेश्चन नंबर अड़सठ देखते हैं, व्यक्तिगत शौचालय सामुदायिक तथा जन शौचालय किस योजना का एक भाग है? स्वच्छ भारत अभियान का, ऑप्शन चार सही है। नर्मदा बचाओ आंदोलन किस परियोजना के विरोध में किया गया? सरदार सरोवर, ऑप्शन दो सही है। किस सामाजिक अपराध में तीन महीने से लेकर एक वर्ष की सजा या बीस हजार के रुपए की जुर्माना दोनों हो सकता है? तो इनमें सभी ऑप्शन चार सही है। जो क्वेश्चन छूट गया था ऊपर इसको देख लेते हैं। राष्ट्र से धर्म का पृथक्करण संदर्भित है, ये हो जाएगा ऑप्शन तीन, धर्मनिरपेक्षता के रूप में। क्वेश्चन नंबर साठ में है, आम चुनाव हेतु इलेक्ट्रॉनिक मतदान मशीन का प्रयोग हुआ था, ऑप्शन चार सही है, दो हज़ार नौ में। संविधान सभा का पहला अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन है तो ऑफिशियल Answer key आने के बाद ही पता चल पाएगा। यहाँ पे पहला दिया गया है तो पहला तो सच्चिदानंद सिन्हा को बताया गया था, लेकिन जो मुख्य अध्यक्ष थे वो तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो ऑफिशियल Answer key में क्या देता है उसके आधार पर देखा जाएगा। फिलहाल पहला अध्यक्ष पूछ रहा है तो ये होना चाहिए सच्चिदानंद सिन्हा। आगे बढ़ते हैं, सन 2005 में कौन सा अधिनियम बिल प्रस्तुत किया गया था? ऑप्शन चार होगा इसका, घरेलू हिंसा के विरुद्ध सुरक्षा अधिनियम। तो इस प्रकार आप Answer key मिला लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में गणित का भी Answer key लेकर के आएंगे, तो चैनल में सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।